हेल्थ प्लस प्रोग्राम च थोड़ा सब दा स्वागत है इस प्रोग्राम च आज असी थोड़ी मुलाकात करवान जा रहे हैं डॉक्टर रवनिंदर सिंग कुकाजी दिनाल जो MD Medicine और DM Cardiology ने डॉक्टर रवनिंदर SPS Hospital विखे अपनिया सेवामा दे रहेने साधी टीम ने डॉक्टर रवनिंदर सिंग कुका नाल गल बात कीती साधी टीम नाल गल बात करद्याँ डॉक्टर रवनिंदर सिंग कुका जीने दस है के दिल दे रोगानों बिल्कुल भी अंदेख्या नहीं करना चाहिदा अगर किते दर्ध होवे ते तुरंथ डॉक्टरी सहायता या डॉक्टरी स्राल लेलनी चाहिए और अगर हाट फली सहायड ते किते भी दर्ध हों दिये ते ECG जरूर करवालनी चाहिए दिये दर्ध को हेल्थ प्लस प्रॉव में आपका स्वागत है आज हम आपको मुलाने जा रहे हैं डाक्टर रुमनेंदर सिंग को का जी के साम जो पिछल एलम्बे समय से स्वागत है आपके इस प्रोग्राम पर आने का रहे हैं डासाब हर्ट एक ऐसा नाम जिसके सुनते ही कोई समय था जब हर्ट की कोई प्रॉब्म आजाती थी तो जैसे लेटें बुझ आती हैं वैसी माइंड सेट अफ हो जाते थे और लोगों को लगने लग जाता था कि अब ये इनसान है जो वो मौत के निक बिल्कुल आ गया और अब ये प्रॉब्म वाली बात है लेकिन आज की साइंस आज कर आप डॉक्टर से नहीं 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 इन 40-50 साल पहले मेजर हाट अटेक से करीब करीब 50% लोग नहीं बचते थे जब भी किसी को हाट अटेक होता था तो 50% उससे नहीं बच पाते थे उस टाइम पे इलाजी होता था कि बेड रेस्ट करवाया जाता था और ऑक्सीजन दे दी जाती थी या मॉर्फीन दे दी जाती फिर धीरे धीरे आया एस्प्रेन आई सी सी यूज का उत्पन इंवेंशन होई कि पेशेंट्स को दिल की धड़कन जब जहा तेज हो जाए तो बिजली का जटका देने का इंवेंशन हुआ इन सब चीजों से भी जो 50% मौत का खतरा था वो कम करके 20-25% पे आ गया है फिर ब उससे यह मौत का खतरा और कम होके 12-15% पे आ गया फिर जो लेटेस्ट जो पिछले 15-20 सालों में जो लेटेस्ट वर्ल्ड ओवर जो बेस्ट ट्रीक्मेंट हार्ट अटेक का है वो यह है कि जाहे रात को 2 बजे हार्ट अटेक हो आप उसी टाइम उसकी अंजिग्राफी करके उस नस को जो 100% ब्लॉक्ड है बलून से तार से स्टेंड डालके खोल दो तो इसके साथ हार्ट अटेक जैसे बिमारी जो कि पहले 50% जान लेवा होती थी उसका मौत का खतरा हम कम करके 4-5% पे लेटे हैं जो कि यानि कि बेस्ट ट्रीक्मेंट के साथ बेस्ट फिसिलिटी के साथ 95% हार्ट अटेक के पेशिंट को आप बचा सकते हैं और 5% जो कि बहुत ही क्रिटिकल होते हैं जो बहुत ही सीरियस किनिशन में आते हैं विद बेस्ट आप एफर्ट आप कई नहीं बचा पाते हैं आज कि आप जानते हैं कि हर जगा हार्ट के हॉस्पितल खुल गये है एक आम जगा पे भी एक छोटे सेंटर में बेगर एंजोप्लास्टी करी जाती है तो 98% पेशिंट 95% पेशिंट ठीक ठाक उस प्रस्टीजर को जेल लेते हैं और सक्सेस्पल होता है जो की टू काडियोलजी ट्रीक्मेंट या की टू टर्शरी केर ट्रीक्मेंट वो यह रहती है कि जो 5% छोटे सेंटर पे लोग नहीं बचाए जा सकते थे बीइंग टर्शरी केर हॉस्पिटल जहां पे हमारे पर हर तरहें की सुविदा अवेलिबल है हमारा फोकस रहता है कि हम उन 5% पेशिंट को भी बचाएं जो की अदरवाइस नहीं बच सकते थे मालीजी जैसे कोई किड्नी फेलियर का पेशिंट है अगर उसको हार्ट अटेक हो जाए तो जनरली देखा जाता है कि क्रेटनिन 2 से जादा हो तो अंजिग्राफी कोई नहीं करके करना चाहता है बिकाज उसमें किड्नी फेलियर प्रेसिपिटेट होने का रिस्क रहता है बट ऐसे पेशिंट को भी तो हार्ट अटेक के ट्रीटमेंट की जरूत होती है तो हमारे पास बिकाज भी हार्ट अटेक के दुरान तुरंत अंजिग्राफी करके उनको हार्ट को बचाया जाता है इसी तरह कई पेशिंट्स आते हैं जो कि बिल्कुल सांस भी नहीं ले पा रहे होते हैं तो उन पेशिंट्स को वेंटिलेटर पे डालके उनकी उसी टाइम पे अंजिग्राश्टी कर दी जाती है अगर आप समय पे हार्ट अटेक का ट्रीप्मेंट करें तो अगर आप उसको लेट कर दें तो पहले बारा घंटे के अंदर जितना डैमेज होना होता है हार्ट का वो हो जाता है अगर आप किसी पेशिंट को हार्ट अटेक के पेशिंट का दो दिन बाद आप स्टेंड डाल रहे हैं तो उस पेशिंट का जो मेजर डेमिज होना था वो पहले बारे मेंट में हो चका हुआ तो इस वाइ इन कार्डियालोजी वी से टाइम इस मसल कि आप जितनी जल्दी ट्र कि और उनको रिकोीर्ड है एंजियोग्राफी उनके लिए जो आपने में 7000 पेका रखा है उसके वरे में क्या करना चाहेंगी युझ जाए कि आंजोग्राफीं तो पर लोग थोड़ा सा उंके मन नमें ड़र रहता है कि हम लोग एंजियोग्राफीं कराइगे तो अंगbellास मैंने करी है वहाँ पर मन्थ हम चारसो क्यास पर अंजिप्लास्टी कर देते थे क्योंकि UP being India's most populated state और लखनौ being the capital of UP तो वहाँ पर इतने patients हमारे पर हाट के आते थे तो वहाँ पर भी अंजिग्राफी 7000 की होती थे तो वहाँ पर मैंने ये चीज़ नोटिस करी है कि the key to cardiology is that you should keep your threshold for angiography low and threshold for angioplasty high जिसका मतलब है कि angiography करने में आपको ज़्यादा संकोच नहीं करना चाहिए लेकिन stand डालने से पहले आपको अच्छी तरह से confirm करना चाहिए कि patient को बाकि ज़रूत है कि नहीं angiography एक test है अब मेरे अंदर मान लीजे मुझे शक पढ़ गया कि मेरे अंदर heart की कोई problem है तो उस वज़े के उस डर के तनाव के साथ मैं अपने आपको मैं उदास भी रहूँगा और मेरे मन में एक तलवार लटकती रहेगी मेरे सर के उपर कि मुझे किसी भी time heart attack हो सकता है और अगर मैंने वो angiography करवा ली और मेरे नसमें बिलको normal निकलती है तो मेरे मन से वो डर चला जाएगा और दूसरी बात हो सकता है मुझे heart की problem है लेकिन मेरे नसमें 30% blockage भी हो सकती है और मेरे नसमें 90% blockage भी हो सकती है तो एक 30% blockage भी पेशेंट को हमने कुछ भी निकलता है इवन अप टू 70% of blockage, medicines are equally effective दवाईयों से एक 60-70% blockage भी पेशेंट का अच्छा time निकल जाता है और अगर लेकिन किसी की नसमें 99% है 95% block है और बिना angiography के तो वो हमें पता नहीं चलेगी और हम उस patient को दवाओं पे रख रहे हैं तो अगर वो patient चार दिन बद उसको major heart attack हो जाता है या उसका कोई loss हो जाता है तो फिर, you feel at times that कि काश मैंने इसकी angiography कर दी होती उस time पे या इसने करवा दी होती तो शायद ये नौबत ना थे तो बिमारी को जानना कभी बुरा नहीं होता बिमारी को जानके science के उपर based, एक evidence-based decision लेना that is how we should approach such cases और angiography करवा के अगर कोई आपको आपके मन में doubt है कि जितनी डॉक्साब angiography में blockage बता रहे हैं मुझे नहीं लगता कि वो उतनी है तो you can always take a second opinion I think I will speak for all the cardiologists in India कोई भी बिना patient को बताए बिना patient की सहमती के strength नहीं डालता नहीं डालना चाहता है नहीं डाल सकता है because it is an obligation एंजोगास्टी में कई पर 0.5-1% जान जाने कभी खत्रहत है और आप बिना patient को या उसके attendance को बताए आप नहीं करते नहीं कोई करता है नहीं कोई करना चाहता है so अगर आपको सही तरीके से किसी ने advice किया है कि आपको angiography करनी चाहिए तो there is no harm getting an angiography done नशब जिस तरीके देना परला हर देरे प्रोलम्स भी खाटान दिया से किया और इलाज भी खाट सिगा कि कहना चाहोगे कि आज हर दी प्रोलम्स भी जड़ी है बड़ी अर्लिस नहीं तो अगे के दर पैट साल साथ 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 देवचे लोगा नों लगता सिगा कि वीपी तेज हो गया कोई medicine खाले असका था बड़ा शौंग जी नहीं तसन लगे हैं था कि मैं भी मेरी ब्लार्दी गोली लगिया मेंने भी शुकर हो गिया कि काना जोगे भी जिदे जिदा एप मारी अभाद रही है उनना उद्धा उद्धा टेक्नोलोजी बाद रही है किया और उद्धा थाट्य आगे य हान जी एदे विच कोई शापनी हैगा कि हार्ट प्रॉब्लम्स बिमारियां बहुत वादी हैं इन फैक्ट एस्टेम हार्ट डिजीज नंबर वन कॉज ऑफ डेथ हैगा वर्ल्ड वाइट ठीक है जी ते इंडिया दे विचे प्रॉब्लम्स अंग्रेजा नारों कई साल पह इस तरह किसानों कोलेस्ट्रोल जी शिकायद जादा हो जादी है फिर साधियां आर्ट्री जीडियां देवडियां ने होनादा साइज भी चोटा हूंदा है अस कंपेर टू वेस्टर नर्स दूसरा जी साधी सुसाइटी सीगी ओ प्रैमेरिली पहला अग्रिकल्चर हाथी किर्थ करके कमाण वाले लोग आसी खास करके पंजाबियां बारे तक याई जांदा है ते बट ग्रैजली साधे जड़ा इंडस्ट्री रेवल्यूशन और तो बाद साधे जाहत वर लोग कंदियां डेस्क जॉब्स होगी है या असी इंडस्ट्री दे विच कम करने जिते की हाथ दे नाल कमाना है हाथ दे नाल वर्जिश करनी बहुत कट गी इवन अजकल खेतां दे विच भी अपां मशीन री यूज कर दे हैं चलो माइगरें ले दूर्स आ जांदे बट एज़ लैंडलॉड पिंजाबी किसान भी खेतां विच बहुत ज़दा हथी काम न इनर्जी रिच और ओयल रिच डाइट रही है जिस चुक्या हो थे मर्फ नहीं इना चीज़ां दिर से वन बहुत बहुत करके होया है कि साथा जड़ा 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 बैलेंस है वो विगड़ा है साथा इंटेक बहुत ज़दा रहा थे साथा एक्सपेंडिचर ने चीज़ा जड़ा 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 इन हमां आजड़ा जे प्ञाब परसंट तो जड़ा जड़ा मुटापी द्रशिक भी इन ऐसल़ा हमुटापा इनना सारे भून बार्पा जादा जड़ा थे आञार जड़ा है तो तर सी सम्झाब कारदा आनम जू lekker मुघग कांदा न ते एंड इट स्टार्ट्स प्रिटी यांग, आज कल दी डेट देविची ये देख्या जावें, आसी सारे समयतियां कि हार्टी बिमारी एक बुड़ापेदी बिमारी है, बट एदी जड़ी फाउंडेशन है, बुनियाद है, वो जवानी दे विची रखी जान दी है, तर आ आई एडवाईज मैं पेशिंट्स की ती साल तो उपर ता उन्हों पंदरासो कैलरी तो जादा अपना डाइट विच नहीं लेना चाहिदा, पंदरासो कैलरी ता राफचा आइडिया है कि पांच छे रोटियां तो खुश्क फुल्कियां तो जादा खान दी, कोई लोड़ जाबियस ही नहीं करते है, आइडियल गॉड़ी वेट कैलेट करना तरीका जी रिच जी बहुत सिंपल है, जे ता डगाद तो पांच फुट छे इंच है, तुसी उन्हों सेंटिमेटर स्टिमेटर करो, पांच फुट छे इंच मैंने, एक सो पैंट सेंटिमेटर, तुसी उ जाबिया जाबिया, जाबिया जाबिया कईटल सेंटिमेटर, ज्यूग जाब़ी रिस्ता हो गयां और जोड़ी आल है कि अफुट जाबस होगे जे नन्हों जाब तो जों अगदेने चुग होगी ता इह लिगा जी जड़ी को एंदाधा आगे पकड़ लांदिया हुं, हा एक आम बंदे नाड हो, दो तो तिन गुणा जादा हार्टदी विमारी होंदा रिस्क होंदा है ठीक है जी ऑपक आपकेए कि शुगर बहुत वधीया कंट्रोल है दिवाईया नाड पर नीज में हाम भी जटना mirrors, फटीना जना किन पूल्पानध रपी मोझा जड़ी नड़ी यहाल ह嘛 उनकंट्रोल्ट्रोल्लै मक्राचनो प्ल्पान तो चाहिए नड़ां रभाद पिछ और लो फिद नर्डब बोगेज तो यह लिख दोकर एंगantry दूसरी काल्या किडिन्या तेयसर होना हो जानता । तो जिए हमाएन भी हास पूस्पाइब करना तो ओर आए इसारे विरिस्क तबरेके इसमस्प्रायब में होताई विच मौन्टिप्लिकेटिव एफएक्ट होने जे एकर बंदे नो दो रिस्क फैक्टर नेता एह नहीं कि ओधा खत्रा दुबना होगा ओधा दुबने दी था चौबना खत्रा हो जाना है हाट टैल तो एसे तरह ही शुगर दे पेशेंट्स देरिया ब्लॉकेज है कि दिल दिया नाड़ा वेच वो बड़ी डिफ्यूज हों लकता है नाड़ा मुदे आसप्स देनाने मुदेज होगाँ नाड़ा पूरे शृरीण दिया भाद कर दो एक्यों यह से करके जब कि पर,-इल सस्पेर नाड ब्लोग है तो अनू अ व्रू पर बड़ाता एंग कोन पर उतल Owen जो सबख देरिया घर तो शूंकर ही काई जी हमारी जडी सारे शरीर नो खांदिया ता इन्हों कंट्रोल देवेच रखना बहुत जुरूरिग ज़िकर ना तुसी प्रवेंटिव डाक्टर मने जांदियो और तोड़े प्रिशन्स जड़े बड़े लंबे समय तो तोड़े ना टाया चागिया और मेडिसन्स खा रहे ने और बदिया जिंदीगी जी रहे ने जसके कर दुसी प्रवेंटिव मेडिसन्स दे लिम शूरू और हमेशा कोई भी चीजा लास्ट जोर ते तुसी रख दे हो अगर आपा स्टांट ती गाल कर लिए अगर आपा बई-पास अजरी ती गाल कर लिए बदलना प्रवेंटर न towards the ने पुनारू उठीज आए जाल जदी आए उनागी आपादिगाय जदी छुकर का तih होडाओ जाते हो उस्टेमें बोचिया ते लिए ने हो कोई प्लकुल उना है प्रवेश बर्फ-ट्रिक्मिट्म्न लिए कुझा हूं ब जी तो पास्रे किसे मेडिसिनल ट्रीटमेंट जिन्हों सी दवाईयां के देना है तीसरा पार्ट लगा लो कि अपरेशन तहां जेड़ा लाइस्टैल मोडिफिकेशन है वह बहुत ज़्यादा जुरूरी है हर बिमारी देविच हुन असी कोई हार्ट अटेक पेशेंट रह गया है ते हार्ट अट है ता चलो तुसी इलाज करता तुसी अदे नाडा भी खोलती है स्टैंट भी पाता पर जो बंदा दवाई रेगुलर नहीं लेंगा रेगुलर फॉल अपते नहीं आएगा या वो स्मोकिंग नहीं चड़ेगा या उदी शूगर ही चार चार सो रहेगी ता डेफिनेटली होदे वो स्टैंट ब्लॉक होण दा खतरा भी बहुत जादा है होण आम तरते लोका ने मांचे है मिसकंसेट्शन हम दिया कि होण मेरे स्टैंट पाएगा होण मेरी द्वाई बान दो जी जदो कि ऐसा बिलकुल ही है यह मतलब यह नहीं कि तुसी आपने अपनों मरीज समझो पर तौनों यह समझना बहुत जरूरी है कि तौनों एक वारी हार्टी प्राब्लम हो चुकी है तो दूसरी भारी भी हो सकती है ता यह शुड बी एक्स्ट्रा कॉशियर्स अग्य तो आपा होर संबल के चलना ता ज चाहिए थी है तो ओ एक बहुत गर्थ सोच है क्योंकि जिए पान दिन अबाद अफते बाद खून पतले दिवाही बांद कर देगा तो ओ स्टेंट हंड़ेट परसंट बांद हो जेगा क्योंकि तुसी आपा सारे ने देख्या कि लोहे ते उपर या किसे भी मैटल ते उत् तो ओने नादी ना लो स्टेंट नो ब्लॉक कर देना है एसे तरीके नाद भी स्टेंट असी ता एक थांते बाँने जिथे ब्लॉकेज है ओस तो अग्गे जड़ी नाड है ओथे दुबारा ब्लॉकेज नावए वमारी नावद या बाकी दिया दो नाड़ा विज वमारी एदे वस्ते लाइस्टाइल नो एक सेथ मंद खाना ते एक सेथ मंद जीवन चाहली अपनाना बहुत जरूरी है पंतारी मिंट पंजाम मिंट एक्सरसाइज हफ्ते ज़ पांच दिन हर बंदी नो जरूर करनी चाहिए थिए वेदर इस हार्ट पेशेंट और नाट ते एक आ इन आनो असी एक तरीके ना ओ मान सकते हैं कि बेक अबू जानवर में ए बमारी है जैसी ना नो कंट्रोल ज रखांगे ए साड़े महमाना नो भी नी बटन नी पर जैसी आप दे कर हलके कुता पालके रख्या होगे ते खुला शड़े होगे साड़े कर कोई भी नी आएगा वहार इक नो वाड़े का यहार नो भी नी बटन नो जीवन नो जिन्ना वदिया चला सकते हैं आप तो अनो चलाना चाहिए इना सारी बिमारी नो कंट्रोल ज रखांगे का भी बंदे मुआ सकता है का रात नो भी देने ली अगर कोई बंदे मुआ आजा वे और उनू क्योंकि आज का लोग वे रहा गूगल तो हो साहिच जानों की करना चाहिए बंदे मुआ और किस तरिके दिन आल उन्हें लोगा फॉरवट होना चाहिए इन तुसी बड़ा इच्छा स्वाल पुच्छा रिचिजी देखो हार्ट अटेग एक बहुत वटी अमर्जेंसी है जे तौनों किसे भी प्रकारद अच्छाती दा तर्द है गया तुसी उन्हों इग्नोर ना करो तुसी नियरेस्ट मेडिकल एटेंशन जित्थो तौनों मिल सकती है कोई भी अम्डिबियस डॉक्टर है तुसी जाके अपना ECG जुरूर करवा नाइंटी परसेंट अफ तौन जाट टेर दा ते असी ओस ECG नाल तौन हाट टेक कर सकते हैं तौन तुसी ओधा एप्रोप्रिये टाइम तो दा ट्रीटमेंट कराके एक एहल जी बिमारी जीदा की पंजाब परसेंट मौत दा खत्रा है नों तुसी एप्रोप्रियेटली ट्रीट करवाके 95% अपने करें देसी नुस्खे ट्राइ कर दे रहना है कि यह ता ग्यास बनी है या कुछ भी है ते उस तो बाद की बंदा है कि ओहो फेर किसे नो दस देय कर दे विच ते फेर किसे डॉक्टर को जान देने ता इना करके फिर कही बारी पेशेंट पहले 12-14 कंटे हॉस्पिटल पहुंच दा ही नहीं जदो की मिजॉरटी डैमेज बहुत चुक्या हो दा है यह से करके यह देखन च मिल दा है कि हार्ट अधियां मौत आता है हॉस्पिटल पहुंच दो पहले ही हो जाना है ते जे ओही साथे पेशेंट नो सी टाइनली इंटरवेंशन करके या ट्रीक्मे करके यह देविच कोई दो रहा है नहीं कि मेजर हार्ट अटाइक दा बेस्ट च्रीक्मेंट उससे टाइम एंजिग्राफी करके चाहे रात दे दो वज्जे हो ते जेडी नाडबांदा नो स्टेंट पाके खोल देना चाहे है ते बट साथे एथे कई वरी की देखन नो मिल एसे करके साथे होस्पिटिल एने स्ट्रिक्ट क्राइटिरिया ने कि चाहे रात दो वजे भी हार्ट अटाइक होंदा है ता सीनियर काडियोर्जिस ने आके उससे टाइम उनो देखना होंदा है ते उससे टाइम होदा अपरेट कर देना होंदा है जेड़ा कि असी 24-7 cath lab service यस वजते साथी हार्ट अटेक के पेशन्ट वस्ते अवेलिबल हनते है So this is the best treatment for heart attack तो कदे भी एस गल्दा संकोच नी करना कि मैं कि ते फॉल्स अलाम ता नी रेज कर रहा है कि मैंनू heart attack है भी नी मैं हुई मतलब कि मैं इस गानू जादा सोच रहा है कि बात तो अद की होएगा साधी एक विजिट हॉस्पिटल दी या डॉक्टर कोर्ट फाल्दू दी होजेगी साधा एक टेस्ट एसीजी फाल्दू होजेगा जीदेना तो डगोई नुकसान नी बर जे असी वो पांच परसेंट हार्ट अटेक मिस करते ता वो पांच परसेंट लोका मस्ते वो जहां लेवा होजेंदा कुकाई अरन इस इस्टूशन दुनिया नू जड़ा दे रहे हो जिस तरिकर लोग देना लाज़ स्टूशन दे बढ़े भी अगाल करीगी स्टूशन परन तो बाद विछ विजभी तू कोंशेस तोद आण्यो समधद है ले स्टूशन दे ले इस चैनल दे उत्यान दे ले वाट बहुत बहुत दनेवाग और उस चमागे कि ऐसी इस चैनल दे वाद दूशन दे ले थाद झाल